हेलो दोस्तों, Mobile Tricks Support चैनल पर आप सब लोगों को फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ कोई भी सॉन्ग को अपनी Jio caller tune में आप कैसे सेट कर सकती हैं। जैसे कि दोस्तों बहुत सारा टाइम में आपने देखा होगा बहुत सारा अच्छा अच्छा सॉन्ग मिलता है, लेकिन दोस्तों उसको हम Jio caller tune में सेट नहीं कर पाती है, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ऐसी तीन तरीके bataunga. इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से कोई भी सॉन्ग को अपनी Jio caller tune में सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये सब जानना है तो मेरे साथ बने रहे और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक आपने इस वीडियो पे लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि आपको इसी तरह का लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल जाएगी। तो दोस्तों jiotune set करने का सबसे पहला जो तरीका है, इसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने प्ले स्टोर पर जाना होगा और यहाँ से आपको एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा जिस ऐप का नाम है जियो सावन, ठीक है। तो यहाँ पर आप टाइप करेंगे जियो सावन। तो जैसे आप जियो सावन लिखकर सर्च करेंगे तो यहाँ पर ये ऐप आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रही हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जियो सावन म्यूजिक। तो आपको सबसे पहले इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन पर। जैसे कि दोस्तों इस ऐप को मैं पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ तो मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा लैंग्वेज देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना है कि कौन सा लैंग्वेज का आप सॉन्ग को अपने कॉलर टोन में सेट करना चाहती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं Hindi सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर डन पर क्लिक करना है। जैसे आप डन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा सॉन्ग देखने को मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ से कोई भी सॉन्ग को सेट करना है तो आप कर सकती हैं, अन्यथा आप यहाँ पर जियो टोन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको बहुत सारा सॉन्ग देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जो कि यहाँ पर आप देख सकती हैं ट्रेंडिंग जियो टोन, जो कि यहाँ पर जो सॉन्ग आपको देखने को मिल रहा है ये सब ट्रेंडिंग पर है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए बहुत सारा सॉन्ग आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर भी आपको बहुत सारा सॉन्ग देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको ऐसा कोई सॉन्ग सेट करना है जो यहाँ पर आपको नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सर्च का ऑप्शन, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आप जो भी सॉन्ग को सेट करना चाहती हैं आप यहाँ पर लिख कर सर्च करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप उस सॉन्ग का नाम लिख कर यहाँ पर सर्च करेंगे तो ये सॉन्ग आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं एक सॉन्ग को सेट करके आपको दिखाता हूँ कि किस तरह आपको सेट करना है। जैसे कि यहाँ पर एक सॉन्ग है मेरी आशिकी, तो यहाँ पर आपको उस सॉन्ग के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस सॉन्ग के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको प्ले करना होगा, ठीक है। जैसे आप प्ले करेंगे तो यहाँ पर नीचे ये जो सॉन्ग है ये प्ले होगा। तो यहाँ पर ये प्ले हो चुका है। उसके बाद में इस सॉन्ग के ऊपर फिर से क्लिक करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा थ्री डॉट, आपको इस पर क्लिक करना है। और उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सेट जियो टोन, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेट जियो टोन पर क्लिक कर देना है। जैसे अब यहाँ पर सेट जियो टोन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये जो सॉन्ग है ये अपने फ़ोन पर कॉलर टोन पर सेट हो जाएगा, ठीक है।
और दूसरा जो तरीका है दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या होगा, फिर से अपने प्ले स्टोर पर जाना होगा और यहाँ पर आपको एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा, जिस ऐप का नाम है माई जियो, ठीक है। यहाँ पर जितना जियो सिम यूज़र है सभी के पास ये माई जियो ऐप जो है ये होता है। अगर आपकी फ़ोन पर ये माई जियो ऐप नहीं है तो सबसे पहले आपको माई जियो ऐप को इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन पर। जैसे कि यहाँ पर ये मैं इस ऐप को पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ तो मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। अगर आप first time my Jio app को ओपन कर रही है तो यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर डालकर यहाँ पर आपको एक ओटीपी आएगा। उसके बाद में जैसे आप ओटीपी को सबमिट करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ परमिशन मांगेगा, उसको आपको अलाउ करना है। उसके बाद में आप इस पेज पर आएंगे, ठीक है। इस पेज पर आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा थ्री लाइन, आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है और उसके नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जियो टोन्स, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अगर आपके फ़ोन पर पहले से ही कोई जियो कॉलर टोन सेट है तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप कोई दूसरी सॉन्ग को अपने कॉलर टोन में सेट करना चाहती है तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जियो टोन लाइब्रेरी, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको बहुत सारा सॉन्ग देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप कोई भी सॉन्ग को अपने कॉलर टोन पर सेट कर सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा लैंग्वेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए ये सभी लैंग्वेज का यहाँ पर सॉन्ग आपको देखने को मिल जाएगा। आप जो भी लैंग्वेज का सॉन्ग को अपने जियो टोन में सेट करना चाहती हैं यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। अगर आपको अपने पसंदीदा सॉन्ग यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ से सर्च कर सकती हैं, ठीक है। तो जियो टोन सेट करने के लिए आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सेट एज जियो टोन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा जो कि यहाँ पर आप देख सकती हैं जियो टोन सेट सक्सेसफुली, ठीक है। यहाँ पर ये जो सॉन्ग है ये सक्सेसफुली जियो कॉलर टोन में सेट हो चुका है, तो यहाँ पर आपको डन पर क्लिक करना है। तीसरा जो तरीका है दोस्तों ये बहुत ही सिंपल तरीका है। जैसे कि दोस्तों बहुत सारा टाइम में क्या होता है, बहुत सारा टाइम में बहुत ही अच्छे अच्छे टोन देखने को मिलता है दूसरे कोई फ़ोन पर, तो उस फ़ोन से अपने फ़ोन पर उस जियो टोन को सेट करने के लिए आपको करना क्या है, आप जिसकी कॉलर टोन को अपने फ़ोन पर कॉपी करना चाहती है सबसे पहले आपको डायलर पैड पर जाना है। आप जिसका कॉलर टोन को कॉपी करना चाहती है उसको यहाँ पर कॉल करना है, ठीक है। अपनी जियो नंबर से ही कॉल करना है। कॉल करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, सिंपली जैसे कॉलर टोन बजेगा उस टाइम आपको यहाँ पर स्टार प्रेस कर देना है। उसके बाद में आप इस कॉल को डिस्कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद में आपके फ़ोन पर एक रिप्लाई मैसेज आएगा, उस मैसेज पर आपको सिर्फ वाई कैपिटल में लिखना है और आपको रिप्लाई दे देना है। उसके बाद में ये जो सॉन्ग है ये अपनी फ़ोन पर कॉपी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि तीन तरीके से आप कोई भी जियो कॉलर टोन को अपने फ़ोन पर सेट कर सकती हैं। अगर आप यहाँ पर ये तीनों तरीका को यूज़ करके अपनी पसंदीदा सॉन्ग को सेट नहीं कर पा रही है तो आपको उस सॉन्ग को छोड़ के कोई दूसरा सॉन्ग को सेट कर लेना है। अगर आप ये तीनों तरीके को यूज़ करके सेट नहीं कर पाएंगे तब ये जो सॉन्ग है ये अपने फ़ोन पर सेट नहीं होगा, ठीक है।
तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो पे लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी दोस्त लोगों के साथ शेयर करें। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। और अगर आपने अभी तक Mobile Tricks Support चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि आपको इसी तरह का लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल जाएगी।